आपकी क्या उमीद है? क्या इस बार रेट के टाउदी हो सकती है? आपकी क्या आप कुछ राहत देंगे इंडस्ट्री को? देखिए जो क्रेट पॉलिशी आने वाली है, वो इसलिए इंपोर्टेंट है कि इस इस पॉस्ट बजट पॉलिशी जस्ट आप्टर एकोनेमिक सर्वे और पॉस्ट बजट इदी कोई अनाउंस्मेंट होता है, तो डेफिनेटली इस बार इंडिया जो बजट में अनाउंस्मेंट किया है, उनके उपर एक करेगी उसी सब से हम उमिद रखते हैं कि हाली में भारत सरकार ने भी जो स्माल सेविंग सेविंग सेवरेट कम किया है, 40 पैसा से 70 पैसा, तो हम उमिद लगा कर रखते हैं कि रिजविंग को इंडिया सुडाल सो गिविया एक कट, रेट कट, विच इन लाइन ऑफ गौर्नमेंट विच अपेक्टे सोसलि में, एंडिस्त एक्स और पुलिक एक्सटेत क्टे संसर्कार ने गह एकन्ळीविगा सर औरमींतुरे, विया हूं के असर कैसे आप किते हैं किन अधी कंट्री का डियाम में आ लिग ऑना है, तो उसके लिए रेट कट होना बालूरपटियोरी है, और competitive होगा तो market not only the market but we will be exportable in other countries also. वाद तभी सम्भब होगा जब हमेरी costing calculate के लिए होना जरूरी है. जहां तक savings की rate कम करने से जो affected हैं, चाहे हमारे senior citizens हैं, चाहे pensioners हैं, चाहे दूसरे जो भी हैं, उनको जरूरिसमें नुक्षान होने वाला है. पर यदी महेंगही नहीं बढ़ती है, और महेंगह पे कांड्रोल जा जाए खता है, तो उसका इंपैक्ट नहीं होगा. पर उसका फाइदा जुरूर होगा कि यदि सेविंग्स की रेट या इनकी रेट से आपका चीपर फाइनेंस मिलता है तो डिफेनेटली कोस्ट कम होगी और कोस्ट कम होने से प्रोडक्शन से साथ साथ दूसरे कंट्री जब एक्सपोर्ट भी बड़ेगा और कंट्री में भी इसका दूबल भाइदा होगा